बरोदा हलके से जन्राइक जिन्दा पाची के उमिद्वार भुपेंद्र मलिक ने अपने चनाव प्रचार को तेज कर दिया है रोजाना अपने हलके के दर्जनों गाओं में वो जन्सभा करके लोगों से वोट की अपील कर रहे है बुपेंद्र मलिक ने कहा कि 40,000 वोटों से उनकी जीत होगी रिपोर्ट देखे इस दोरान भुपेंद्र मलिक ने जन्नाग जन्ता पार्टी को देवी लाल किया दर्शू की पार्टी बताते हुए कहा इस देवी लाल ने 36 विरादरी को साथ लेकर नीतिया बनाई थी और परोधा हलके की आज तक अंदेखी की गई है आज तक यहां से बाहरी उम्मेदवार सुनाव रटता आ रहा है जिसके चलते यहां के युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा परोधा हलका विकास के नाम पर पिश्वा हुआ है वो परेंद्र मलिक ने कहा कि जिस तरीके से हलके की जन्ता का प्यार मिल रहा है उससे लगता है कि 40,000 से जादा वोटों से चीत होगी जाद कोई बिर क्याम सुर्टे जैसे टेक्शन सुरूप जरेजा सुरूप रहाता है उन इत्के ओविमारे को पता है कि जिसके पापिर जी मैं तो इत्वात है रहा हुँ जो आपारी मत्त प्रशुप भूबे के साथ बरता हर्टा के साथ जो निसो आइस बात पुरूप जिकाएं अटे लिग आएं आईनी दिसको अहले प्रियों में उसका पुनने लेने के लिए और तो हमारे भूबटा-हा कि जो कुछी तन्वीयर में बिरेटी जो तन्वीयर में नबपा पुछिया थिस्के लिए बहर हाल वो बेंद्र मलिक जोर शोर से प्रचार प्रसार में जुटे हुए हैं। लगातार जनता के वीड जाकर वोट के अपील कर रहे हैं। अब देखना होगा जनादेश क्या फैसला करता है। परोधा से सुनेल जेतर प्रोडल मुश।